सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल kayakriti को और लेटेस्ट वीडियो को देखने के लिए बेल बटन को दबाइए।
किचन में काम करते वक्त या घर में छोटे-मोटे काम करते वक्त अक्सर हमें कट या खरोच लग जाता है, या जिस घर में छोटे बच्चे होते हैं खेलते वक्त अक्सर उन्हें कट या खरोच लग जाता है। कभी-कभी तो ये कट या खरोच इतना ज़्यादा होता है कि खून का गिरना बंद ही नहीं होता और डॉक्टर के पास जाने से पहले खून का गिरना बंद करना ज़रूरी होता है। ऐसे में हम कुछ आसान से घरेलू उपायों को अपनाकर न केवल हम खून का गिरना रोक सकते हैं बल्कि उसे इन्फेक्शन से भी बचा सकते हैं। जब भी आपको कट या खरोच लगे तो सबसे पहले उस जगह को अच्छी तरह से ठंडे या हल्के गुनगुने पानी से धोकर साफ कर लीजिए, ताकि कट या खरोच वाले जगह पे किसी तरह का कोई डस्ट या गंदगी ना रहे। ऐसा करने से घाव में इन्फेक्शन की संभावना कम हो जाती है। साथ ही कट या खरोच वाले जगह को हमेशा ऊपर की तरफ उठा के रखिए। ऐसा करने से भी खून का गिरना कम हो जाता है। जानते हैं कुछ घरेलू उपायों के बारे में। हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर एंटीबैक्टीरियल, एंटीफंगस और एंटीसेप्टिक गुणों से भरपूर होता है, इसीलिए कटे या छिले हुए स्थान पर थोड़ा सा हल्दी पाउडर लगा देने से ये ना केवल खून का गिरना रोकता है बल्कि उसे इन्फेक्शन से भी बचा के रखता है। बर्फ। बर्फ लगाने से ब्लड नवस सिकुड़ जाता है, जिससे खून का थक्का जमने लगता है। इसीलिए कटे या छिले हुए स्थान पर बर्फ लगाने से खून का बहना रुक जाता है और दर्द में भी राहत मिलता है। शहद। कट या खरोच वाले जगह पे शहद लगाने से फ़ायदा होता है। शहद में एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी होता है जो इन्फेक्शन से बचा के रखता है। कट या खरोच वाले जगह पे शहद लगाने से ब्लड नवस सिकुड़ जाता है, जिससे खून का बहना रुक जाता है। फिटकरी। कट या खरोच वाले जगह पे फिटकरी लगाने से फ़ायदा होता है। फिटकरी खून में जमा प्रोटीन को जमा देती है, जिससे खून का थक्का बनने लगता है। इसीलिए कट या खरोच वाले जगह पे फिटकरी लगाने से खून गिरना बंद हो जाता है। कॉफ़ी पाउडर। कॉफ़ी पाउडर में एस्ट्रिजेंट होता है, इसीलिए कटे या छिले हुए स्थान पर थोड़ा सा कॉफ़ी पाउडर लगा देने से खून का बहना रुक जाता है। टी बैग। टी बैग को भी चोट वाली जगह पे दबाने से खून का बहना रुक जाता है। इसके लिए टी बैग को थोड़ी देर के लिए ठंडे पानी में डिबो के रखिए और उसके बाद कटे या छिले हुए स्थान पर इसे दबाइए। ऐसा करने से खून का बहना रुक जाता है। आप चाहे तो चाय पत्ती को भी कपड़े में लपेट कर इसका यूज़ कर सकते हैं। Tea tree oil. Tea tree oil antibacterial और एंटीसेप्टिक गुणों से भरपूर होता है, इसीलिए कटे या छिले हुए स्थान पर टी ट्री ऑयल लगाने से ये घाव को इन्फेक्शन से बचा के रखता है।
दर्द में राहत पहुंचाता है और घाव को जल्द ही भर देता है। इसके लिए आप एक कप गुनगुने पानी में एक चम्मच टी ट्री ऑयल डालिए और इसे कटे हुए एरिया और उसके आसपास एरिया को अच्छे से धोइए। टूथपेस्ट टूथपेस्ट में एस्ट्रिजेंट होता है, इसीलिए मामूली कट या खरोच आने पर उस जगह पर थोड़ा सा टूथपेस्ट लगा देने से खून का बहना रुक जाता है। चीनी हाथ में या पैर में कट लग जाने पर या लिप में कट लग जाने पर उस जगह पर चीनी लगाने से खून का गिरना बंद हो जाता है। लेकिन 15 से 20 मिनट के बाद आप अपने घाव से चीनी को धोकर साफ कर लें। कटे या छिले हुए स्थान पर थोड़ा सा आटा लगा देने से खून का बहना रुक जाता है। आटा घाव को बंद कर देता है और खून को सोख लेता है। पेट्रोलियम जेली कटे या छिले हुए स्थान पर पेट्रोलियम जेली लगाने से खून का बहना रुक जाता है। पेट्रोलियम जेली खून को बाहर निकलने से रोक लेता है। Aloe vera gel aloe vera gel antibacterial, antifungus और एंटीसेप्टिक गुणों से भरपूर होता है। ये ना केवल हमारे चेहरे के लिए फ़ायदेमंद होता है, बल्कि कटे या छिले हुए स्थान पर एलोवेरा जेल लगाने से ये खून का गिरना रोकता है, दर्द में राहत पहुंचाता है और घाव को इन्फेक्शन से बचा के रखता है। तो दोस्तों, अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ इसे लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। नमस्ते।